नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload पे। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, कल के वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि बिहार शिक्षक भर्ती में एग्जाम डेट का शेड्यूल जारी कर दिया गया था, जिसमें परीक्षा तिथि घोषित कर दी गई थी। लेकिन कल अतुल प्रसाद जी का एक नया ट्वीट आया, जिसमें उन्होंने बताया कि परीक्षा की कुछ तिथियां बदल दी गई हैं। तो आइए हम लोग उसको विस्तार से देखते हैं कौन कौन सी परीक्षा की तिथि बदल दी गई है। तो अतुल जी ने कल एक ट्वीट के माध्यम से बताया कि 14, 15 और 16 दिसंबर को होने वाली परीक्षाओं की तिथि बदल दी गई है। यानी जो परीक्षा आपकी 14, 15 और 16 दिसंबर को होने वाली थी, परीक्षाएं अब क्रमशः 7, 14 और 15 दिसंबर को होगी। तो आइए हम लोग देखते हैं। दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के शेड्यूल में बदलाव किया गया है। बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने शुक्रवार को कहा कि 14, 15 और 16 दिसंबर को होने वाली परीक्षाएं अब क्रमशः 7, 14 और 15 दिसंबर को होगी। पुराने शेड्यूल में 14 दिसंबर को होने वाली प्रधानाध्यापक परीक्षा अब नए शेड्यूल में 7 दिसंबर को ही होगी। इसी प्रकार पुराने शेड्यूल में 15 दिसंबर को होने वाली वर्ग 1 से 5वीं तक की नए परीक्षा का नया शेड्यूल अब 14 दिसंबर को कर दिया गया है। यानी जो प्राइमरी की परीक्षा जो 15 दिसंबर को थी वो अब 14 दिसंबर को कर दिया गया है। जबकि 16 दिसंबर को होने वाली ग्यारहवीं बारहवीं की सभी विषयों की परीक्षा अब 15 दिसंबर को ही होगी। 7 से 10 दिसंबर तक होने वाली परीक्षा को यथावत रखा गया है। परीक्षा एक पाली में होगी, दोपहर 12 बजे से 2:30 बजे तक होगी परीक्षा। तो कल अतुल प्रसाद जी ने ट्वीट के माध्यम से बताया कि 14, 15 व 16 दिसंबर को जो परीक्षा आपकी होने वाली थी उस परीक्षा की तिथि को बदल दिया गया है। वह परीक्षा अब आप लोगों की 14, 15, 16 दिसंबर को होने वाली परीक्षा क्रमशः 7 और 14, 15 दिसंबर को होगी। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, आज के पेपर में भी पब्लिश्ड हुआ है कि 14, 15 और 16 की परीक्षा 7, 14, 15 दिसंबर को होगी। बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने ट्विटर पर दी जानकारी। तो बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी ने दूसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा की तिथि में बदलाव किया है। पहले से तय 14, 15 और 16 दिसंबर को जो होने वाली परीक्षाएं थी, अब क्रमशः 7, 14 और 15 दिसंबर को होगी। बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद जी ने शुक्रवार को सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म ट्विटर पर जानकारी दी। 14, 15 व 16 दिसंबर की परीक्षा क्रमशः 7, 14, 15 दिसंबर को होगी। पुराने शेड्यूल में 14 दिसंबर को होने वाली प्रधानाध्यापक परीक्षा नए शेड्यूल में 7 दिसंबर को होगी। पुराने शेड्यूल में 15 दिसंबर को होने वाली वर्ग 1 से 5वीं तक की जो परीक्षा 14 दिसंबर को होगी। वहीं 16 दिसंबर को होने वाली ग्यारहवीं बारहवीं की सभी विषयों की परीक्षा 15 दिसंबर को ही होगी। 7 से 10 सितंबर तक होने वाली परीक्षा को यथावत रखा गया है। नए शेड्यूल की परीक्षाएं एक पाली में दोपहर 12 बजे से 2:30 बजे तक होंगी। तो जो परीक्षाएं प्राइमरी की 15 को थी वो अब 14 को कर दी गई है। प्रधानाध्यापक की परीक्षा 7 तारीख को होगी। वहीं जो आपकी परीक्षा पंद्रह दिसंबर को नौ से बारह वालों की सभी ग्यारह से बारहवीं विषय की सभी परीक्षाएं होंगी, वो अभी पंद्रह दिसंबर को ही होगी। तो अतुल प्रसाद जी ने कल ट्वीट के माध्यम से बताया कि परीक्षा तिथि में कुछ बदलाव किए गए हैं, जैसा कि आपको थंबनेल में दिख भी रहा होगा, एग्जाम डेट में हुआ बड़ा बदलाव, यानी नया शेड्यूल जारी कर दिया गया है। अतुल प्रसाद जी ने ट्वीट के माध्यम से यह बताया था। तो आप लोग अपनी तैयारी में लग जाइए। अगर आप लोग बीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो बीपीएससी के अंतर्गत हम लोगों ने प्लान किया है आप लोगों के लिए। आप लोग को एनसीईआरटी का संपूर्ण निचोड़ मैं एक मैराथन में कंप्लीट करवा दूंगा। एक से दो मैराथन में six to eight NCERT book SST की आपकी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद साइंस में भी आपकी साइंस में भी मैं आपको एनसीईआरटी सिक्स टू एट कवर करवा दूंगा। एक से दो मैराथन में एक इसी हफ्ते में आपको मिल जाएगी। और वहीं एसएसटी में भी आपको एनसीईआरटी सिक्स टू एट की मैराथन मिल जाएगी। और अगर आप लोग क्लासेज टॉपिक वाइज देखना चाहते हैं तो मैंने सीटेट के अंतर्गत प्लेलिस्ट बनाई हुई है सबकी एनसीईआरटी सिक्स टू एट की, सबकी क्लासेज चल रही हैं, तो आप लोग उसको अगर समय है तो आप लोग उसको देख लीजिए। नहीं एक मैराथन तो मैं लूँगा इसी हफ्ते में, उसमें आपको एनसीईआरटी सिक्स टू एट एक, एक क्लास में एनसीईआरटी सिक्स टू एट जियोग्राफी, एक क्लास में एनसीईआरटी सिक्स टू एट हिस्ट्री, एक क्लास में सिक्स टू एट पॉलिटी करवा दूंगा। इससे बाहर आपके एक भी प्रश्न नहीं बनेंगे। तो अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे चैनल पे आपको सीटेट टीचिंग लाइन से जुड़ी हुई सारी खबरें और क्लासेज आपको प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज मिलती हैं। चलिए फिर कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।